इंडिया ने साल 2022-23 में 882 बिलियन यूएस डॉलर्स का import और 770 बिलियन यूएस डॉलर्स का एक्सपोर्ट किया था, यानी हमने 122 बिलियन यूएस डॉलर्स का import ज़्यादा किया था एक्सपोर्ट के मुकाबले। जब भी कोई देश import ज़्यादा करता है और एक्सपोर्ट कम करता है तो उसे trade deficit कहा जाता है। इसी 122 बिलियन यूएस डॉलर्स के trade deficit के चलते इंडियन इकोनॉमी को कई तरह के प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है, जैसे कि इंडियन करेंसी की वैल्यू में गिरावट होना, अनएम्प्लॉयमेंट, डोमेस्टिक प्रोडक्शन का कम होना और इंडियन फॉरेन रिजर्व का भी कम होना, और भी कई तरह के प्रॉब्लम्स आती है इसी trade deficit के चलते। इसी trade deficit के चलते इंडियन गवर्नमेंट की ये कोशिश रहती है कि किसी तरह से import business को कम किया जा सके, और इसी कोशिश में इंडियन गवर्नमेंट ने रिसेंट ईयर्स में import business के ऊपर कई तरह के कंप्लाइंसेस और रिस्ट्रिक्शंस लगाई हैं, जिसके ऊपर मैं प्रॉपर वीडियो बना चुका हूँ। मैंने import business के ऊपर पूरा का पूरा एक सीरीज़ बनाया है, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के एंड में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप लोग उसको भी देख सकते हैं वीडियो खत्म करने के बाद। आज का वीडियो इस Import Business Series का इलेवंथ वीडियो है। आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि Landing Cost को किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है। इंपोर्टेड प्रोडक्ट सुनने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और कई सारे लोग इस बिजनेस को करना भी चाहते हैं, बट पहले की दो तीन शिपमेंट में उन लोगों को इतना नुकसान हो जाता है कि वो आगे बिजनेस कर ही नहीं पाते। तो आज इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि वो कौन से चार्जेस है जो आप लोगों को ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है Landing Cost को कैलकुलेट करने के लिए, ताकि आप लोग एक प्रॉपर प्रॉफिटेबल Import business शुरू कर सकें इंडिया में। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना। सबसे पहले बात करते हैं कि Landing Cost आखिर होता क्या है। देखिए, Landing Cost होता है जो गुड्स का कॉस्ट है प्लस उस गुड्स को आपके सप्लायर की फैक्ट्री से इंडियन आपके warehouse तक लाने में जो खर्चे आएंगे, उन सारे खर्चों को प्लस करने के बाद जो कॉस्ट आती है उसे Landing Cost कहा जाता है। For example, cost of the product, currency conversion cost, international freight and logistics charges, import charges, port charges, tariffs, handling fees, custom clearance fees, import duties, payment processing fees और लोकल डिलीवरी जैसे चार्जेस। कोई भी प्रोडक्ट को import करने से पहले आपको इन सारे चार्जेस के बारे में टेंटेटिव आइडिया होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि आप लोग एक साउंड डिसीजन ले सके उस प्रोडक्ट को import करने से पहले। सबसे बड़ा कंफ्यूजन यहाँ पे लोगों को ये आता है कि ये सारे चार्जेस आप लोगों को देगा कौन। तो देखिए, इन चार्जेस को हम लोग बेसिकली तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, Fixed Charges, Variable Charges और प्रोडक्ट Specific Charges. सबसे पहले बात करते हैं Fixed Charges की। Fixed Charges में आता है आपका cost of goods plus custom clearance charges. तो कॉस्ट ऑफ गुड्स आपका सप्लायर देगा, Custom Clearance Charges आपका सी एच ए या फॉरवर्डर दे देगा। अब बात करते हैं Variable Charges. देखिए, तो Variable Charges में आप लोगों को आता है origin transportation, origin custom clearance charges, origin port handling charges, freight charges, domestic custom clearance charges, domestic port charges, documentation charges, handling charges, labour cost और लोकल ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस। ये सारे जो चार्जेस हैं ये आप लोगों का फ्रेट फॉरवर्डर और सी एच ए आप लोगों को दे सकता है। अब बात करते हैं product specific charges. Product specific charges की अगर मैं बात करूं तो अगर आपका कोई प्रोडक्ट है जो कि ऑड Dimension है तो उस ऑड Dimension के लिए आप लोगों को जो नॉर्मल फ्रेट है उससे एक्स्ट्रा फ्रेट शिपिंग लाइन को या एयरलाइन को देना पड़ सकता है। अगर आप लोगों का कार्गो जो है वो हैजर्डस है, कोई केमिकल लेके आ रहे हैं तो वो Hazardous Cargo की कैटेगरी में चला जाता है, उसके लिए भी आप लोगों को extra freight charges shipping line या एयरलाइन को देना पड़ता है। अगर आप लोगों का प्रोडक्ट कोई ऐसा है जिसको रेफर करके लाना ज़रूरी है तो रेफर के लिए भी आप लोगों को एक्स्ट्रा चार्जेस देने पड़ते हैं। तो ये जो चार्जेस हैं ये आप लोगों का प्रोडक्ट स्पेसिफिक चार्जेस के अंडर आ सकता है। इसके साथ साथ अगर मैं बताऊं तो Documentation रिलेटेड चार्जेस भी होते हैं, जैसे कि कोई ऐसा प्रोडक्ट है जिसको इंडिया में इंपोर्ट करने के लिए आप लोगों को स्पेशल लाइसेंसेस की ज़रूरत है, तो उस स्पेशल लाइसेंस का जो चार्ज है वो भी आप लोगों को Landing Cost के अंदर इंक्लूड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप लोग कोई भी एलईडी रिलेटेड प्रोडक्ट इंपोर्ट करते हैं तो आप लोगों को बी I certificate लेना पड़ता है, और बी I certification का जो कॉस्ट है वो डेढ़ दो लाख रुपये आता है, और प्लस वो जो कॉस्ट है वो सिर्फ दो साल के लिए वैलिड होता है। तो आप लोगों को जो है Landing Cost इस तरीके से कैलकुलेट करना है कि आप लोगों का जो पर शिपमेंट में वो बी I S का कॉस्ट है वो भी आप इंक्लूड कर लें। तो ये सारे चार्जेस भी जो है आप लोगों को आपका फ्रेट फॉरवर्डर और सी एच ए दे सकता है। तो ये सारे चार्जेस होते हैं और उन सारे चार्जेस का जो एक चेकलिस्ट है, प्रॉपर चेकलिस्ट है, मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है लिंक, उस लिंक को क्लिक करके आप ये पूरा का पूरा शीट जो है डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी अपकमिंग शिपमेंट के अकॉर्डिंग सारे कॉलम्स को भर के एक प्रॉपर Landing Cost कैलकुलेट कर सकते हैं। So as a conclusion, you should always take all these charges from the respective stakeholders before importing any product into India, ताकि आप लोग जो है एक इंपोर्टेड प्रोडक्ट का प्रॉपर Landing Cost कैलकुलेट कर सके और कैलकुलेट करके ये जान सके कि इस प्रोडक्ट को इंपोर्ट करके रीसेल करने में आप लोगों को कोई फ़ायदा होने वाला है भी है कि नहीं है। और मैंने Import Business के ऊपर जैसे कि Documentation, C H A, landing cost, custom clearance, इन सब के ऊपर डिटेल में वीडियो बनाया है, पूरा का पूरा एक इंपोर्ट सीरीज़ बनाया है जिसको आप इस वीडियो को क्लिक करके देख सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।